देखिए, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी और खस्ता हलवाइयों का सीक्रेट समोसे की रेसिपी। देखिए, समोसे के ऊपर एक भी बबल्स नहीं है और बहुत ही खस्ता और करारे ये बन करके तैयार हुए हैं। इसी तरीके से हम आपको बताएंगे स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से HalwaiSECRETsamosa घर पर बना सकते हैं। मगर इसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए फिर सीक्रेट समोसे की रेसिपी बनाना स्टार्ट करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब? देखिए, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और जायकेदार हलवाइयों का सीक्रेट समोसा। इसके लिए हमने तीन कप मैदा लिया है इस कप के हिसाब से। और अब हम जो है मैदे को छान लेंगे, अच्छे तरीके से छान लेंगे मैदे को। तो मैदे को अच्छे तरीके से छान लिया है। अब हम इसमें डालेंगे अजवाइन। तो यहाँ एक छोटा चम्मच भरकर इसमें डालेंगे अजवाइन। इसको हाथों पर अच्छे तरीके से मसल कर डालेंगे तो बहुत ही बढ़िया खुशबू आएगी। इस तरीके से रब कर कर डालिए। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो ये एक चम्मच हो गया और ये आधा चम्मच, तो टोटल जो है डेढ़ चम्मच छोटा इसमें नमक जाएगा। ऐसे समोसे बन करके तैयार होंगे कि आप जो है दुकान से ख़रीदना भूल जाएंगे। यहाँ हमने लिया है आधा कप तेल मोयन के लिए। थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगे। समोसे अगर एकदम खस्ता चाहिए तो मोयन जो है एकदम परफेक्ट रहना चाहिए। तेल को अच्छे तरीके से सारे आटे में मिलाना है। छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको बता रही हूँ, आप फॉलो कीजिएगा। तो सारा ही तेल हमने डाल दिया है, टोटल आधा कप। और अच्छे तरीके से इसे मसल लेंगे आटे में। समोसे ऐसे लाजवाब बनेंगे कि आप कहेंगे कि पहले क्यों नहीं बताया हमने आपको। तो देखिए, बहुत ही अच्छे से मुट्ठी बन रही है। सारा तेल जो है अच्छे तरीके से आटे में मसल लिया है।
अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डालेंगे, क्योंकि हमें जो है समोसे का आटा सॉफ्ट नहीं गूंदना है। समोसे का आटा जो है थोड़ा सख्त रहता है। तो देखिए आटा इस तरीके से गूंदा है हमने और आटे को सॉफ्ट नहीं रखा है ज़्यादा, बस इतना रखना है कि आसानी से हम इसको बेल सके। और बेलते वक्त जो है पपड़ी जो है ठिठुरनी नहीं चाहिए। पपड़ी ऐटेगी अगर तो हमारा डो जो है परफेक्ट नहीं बना है। इस तरीके से आटा गूंदेंगे तो एक भी बबल्स नहीं आएगा समोसों पर। तो इसे हम रेस्ट के लिए रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। समोसे के फीलिंग के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो यहाँ हमने लिए है छः से सात हरी मिर्च, दो इंच का टुकड़ा अदरक का। आप हरी मिर्च की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आप तीखा खाते होंगे। और हरा धनिया लिया है एक मुट्ठी, एक टेबल स्पून भर कर लिया है धनिया, एक टेबल स्पून भर कर लिया है सौंफ और दो टेबल स्पून भर कर लिए हैं हरी मटर। हलवाई इसी तरीके से इसका मसाला तैयार करते हैं। बहुत ही टेस्टी और जायकेदार मसाला बन करके तैयार होता है। सारी चीज़ों को डाल देंगे जार के अंदर। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसे जो है दरदरा सा हम पीस लेंगे। देखिए इस तरीके से दरदरा सा पीस लिया है। यहाँ हमने एक किलो आलूओं को बॉईल करके इसका छिलका निकाल लिया है। एक किलो का परफेक्ट मेजर हम आपको बता रहे हैं। तो अब हम इसको मैश कर लेंगे। ज़्यादा मैश नहीं करना है, मोटे चंक्स रखने हैं थोड़े। आलूओं को मैश कर लिया है। मोटे मोटे चंक्स रहना चाहिए, जिस तरीके से हलवाइयों के समोसे में रहते हैं। दो टेबल स्पून तेल को गरम कर लिया है कढ़ाई में डालकर और इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच ज़ीरा। ज़ीरा चटक गया है तो इसमें डालेंगे हम मसाले का पेस्ट जो हमने बना लिया है और इसको भून लेंगे।
बहुत ही टेस्टी और लाजवाब समोसे इस तरीके से बनेंगे कि आप खाते रह जाएंगे। हलवाइयों की सीक्रेट रेसिपी है ये। इसी तरीके से फॉलो कीजिएगा स्टेप बाय स्टेप। मसाला भूनते हुए ही हम इसमें डालेंगे आधा कप फ्रेश मटर। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर भी ले सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के हल्दी का पाउडर, एक चम्मच भरकर लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच भरकर धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काला नमक, एक चम्मच आमचूर पाउडर और एक चम्मच भरकर डालेंगे नॉर्मल नमक। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा इस तरीके से इन मसालों से। और इसे अच्छे तरीके से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। धीमे आंच रखना है। मसाले भून रहे हैं। जार में लगे हुए मसाले में पानी डालकर थोड़ा सा मिक्स करके डाल देंगे और अच्छे तरीके से चम्मच चलाते हुए भूनते जाएंगे। इस तरीके से मटर भी जो है पकते हुए सॉफ्ट हो जाएगी थोड़ी और मसाले भी भुन जाएंगे। तो मसाले अच्छे तरीके से भुन गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे मैश किए हुए आलू। तो देखिए सारा ही हमें इसमें डाल देना है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। आलूओं को ज़्यादा मैश नहीं करना है। अच्छे तरीके से मिक्स हो गया है सब कुछ। तो अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच गरम मसाला और फ्लेवर को बढ़ाने के लिए इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए बहुत ही बढ़िया कलर आया है इस तरीके से। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। आटे को रेस्ट करते हुए 20 मिनट हो गए हैं। देखिए इस तरीके से सफ़ेद सफ़ेद दाने आ गए हैं आटे में। तो आटा जो है परफेक्ट गुन गया है। इसको एक बार अच्छे तरीके से मसल लेंगे। आटा ना ही ज़्यादा सॉफ्ट रखना है और ना ही ज़्यादा हार्ड रखना है। बस इस तरीके से परफेक्ट आप अगर आटे को गूंदेंगे तो आपकी समोसे की पपड़ी जो है एकदम खस्ता बन करके तैयार होगी।
तो अब हम जो है आटे को इस तरीके से मसलते हुए दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। इससे पेड़े बनाने में आसानी होगी। एक पार्ट को रख देंगे और दूसरे पार्ट को रोल करते हुए इस तरीके से लंबाई में रोल करेंगे। छोटी छोटी टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको बता रही हूँ। और इस रोल के हम सात पीस बनाएंगे, सात टुकड़े करेंगे इसके, तो सात पेड़े बन जाएंगे। तो देखिए इस तरीके से सात पेड़े बनाए हैं और इसको दबाते हुए गोल शेप दे देंगे। सारे पेड़ों को गोल शेप दे दिया है। इतना जो है हम साइड में रख देंगे। पेड़े पर मैदा लगाएंगे और इसको बेलना स्टार्ट करेंगे। हमें इसे अंडे के आकार में बेलना है लंबाई में, देखिए इस तरीके से। और अब हम क्या करेंगे, इसे बीच में से कट कर लेंगे। इस तरीके से देखिए बीच में से कट कर लिया है। इस पर लगाएंगे पानी सिरे पर और इस तरीके से देखिए हाथों पर रखते हुए बीच में से इस तरीके से फोल्ड कर देंगे। और इस तरीके से जो बीच में का जो जॉइंट पार्ट है इसको दबाएंगे अच्छे तरीके से। देखिए ये खुलना नहीं चाहिए, वरना जो सारी फीलिंग है वो बाहर आ जाएगी समोसे तलते वक्त। इस तरीके से अच्छे तरीके से हाथों से इसे दबाएंगे और अब हम इसमें फिलिंग भरेंगे। स्टेप बाय स्टेप हम आपको बता रहे हैं। तो इस तरीके से फिलिंग को भर दिया है, ज़्यादा फिलिंग नहीं भरनी है, इतनी जगह जो है खाली रहनी चाहिए। फिलिंग को हाथों से दबा देंगे और किनारियों पर पानी लगा लेंगे इस तरीके से। और पीछे से जो है इस तरीके से एक प्लेट बनाएंगे। इस तरीके से प्लेट बन गई है। अब हम इसको सील कर देंगे। देखिए अच्छे तरीके से दबाते हुए इसको सील करेंगे। एकदम परफेक्ट हलवाई जैसे समोसे बन करके तैयार होने वाले हैं। तो इस तरीके से देखिए समोसे को शेप दे दी है। सारे समोसे इसी तरीके से बना करके फ्रिज में रख देंगे एक घंटे के लिए। तेल को गर्म होने के लिए रखा है। तेल ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। सारे समोसों को एक एक कर कर डालना है। तेल अगर ज़्यादा गर्म होगा तो समोसों पर बबल आ जाएंगे।
समोसे डालते वक्त जो है आंच को मीडियम रखेंगे। सारे समोसे डाल दिए हैं और अब जो है फ्लेम को लो कर दिया है। समोसे इसी तरीके से तेल तेल में अच्छे तरीके से सेट हो जाएंगे। खुद ब खुद फूल करके ऊपर आ जाएंगे सेट होने के बाद। समोसे देखिए फूल करके ऊपर आ गए हैं। अब हम इसे पलट देंगे और अब हम इसे मीडियम आंच पर फ्राई करेंगे। तो देखिए आंच को मीडियम कर दिया है। धीमी आंच पर फ्राई करते हुए समोसों पर बहुत ही बढ़िया कलर आ गया है। तो अब हम सारे समोसों को निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से समोसों को निकाल लिया है और समोसे पर एक भी बबल्स नहीं है। इसी तरीके से आप भी हमारी रेसिपी को फॉलो करेंगे तो बहुत ही बढ़िया और टेस्टी करारे समोसे घर पर आसान तरीके से बना पाएंगे। देखिए ये जितने भी देर आप रखेंगे तो इसी तरीके से ये खस्ता रहेंगे। तो चलिए गुलदस्ता से आपको टेस्ट कर कर बताएंगे कि समोसे कैसे बने हैं।
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब?
तो चलिए गुलदस्ता आपको टेस्ट कर कर बताएंगे।
ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्म, बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आप लोग भी आइए खाने के लिए।
देखिए गुलदस्ता आपको भी बुला रहे हैं समोसे को खाने के लिए।
बहुत
सीक्रेट समोसे की रेसिपी आपको कैसी लगी हमें comment कर कर ज़रूर बताइएगा और इसे इफ्तार में, पार्टीज़ में, किसी भी मौके पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही बढ़िया समोसे बनकर के तैयार होंगे और आपकी तारीफ़ें होंगी।
और इसको Like करना और शेयर करना भूलिएगा मत।
तो देखिए Like और शेयर करना भूलिएगा मत और Subscribe कर देना गुलदस्ता के चैनल को और दुआ में याद रखना।
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।